शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति। आज 18 जनवरी 2024 के साकार और अव्यक्त दोनों तरह के महावाक्य हैं। आज का दिन इस यज्ञ के इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण दिन है, जबकि आज के दिन प्रजापिता ब्रह्मा बाबा, जो निराकार परमात्मा का साकार माध्यम रहे, जिनके द्वारा निराकार शिव ने हम सबकी पालना की, ईश्वरीय ज्ञान का भंडार दिया, जो भागीरथ बने, आदि पिता कहलाए, प्रजा पिता कहलाए, ऐसे पिता श्री ब्रह्मा बाबा का आज स्मृति दिवस है। स्थान स्थान पर सब तपस्या कर कर विशेष वरदान प्राप्त कर रहे हैं। तपस्या करना अर्थात ब्रह्मा बाप को फॉलो करना। ब्रह्मा बाप ने शिव बाप पर संपूर्ण निश्चय रखा, निश्चय बुद्धि विजयी बने, बेफिक्र बादशाह बने, एक बल एक भरोसे पर चले, सच्चे कर्म योगी बनकर हम सबको स्लोगन दिया, जो कर्म मैं करूँगा मुझे देख सब करेंगे। निराकारी, निर्विकारी, निरंकारी, ये अंतिम शब्द उच्चारण किए। ऐसे पिता श्री ब्रह्मा बाबा को हम सभी यज्ञ वत्स गॉडली स्टूडेंट्स दिल से नमन करते हैं और उनकी विशेषताओं को स्वयं में लाने का दृढ़ संकल्प करते हैं। आज के महावाक्यों में बाबा ने विशेष रूप से कहा कि तुम्हारी चलन बहुत दैवी होनी चाहिए, सही समय पर सही कार्य करना है। तुम्हारी चलन ऐसी हो जो सब कहें कि ये देवता है। तुम्हें अच्छी रीति पढ़ना है, मनुष्य से देवता बनने के लिए दैवी गुणों को अपने में लाना है। कोई भी तूफान आए तोहफा समझना है, अंगद के समान अचल अडोल रहना है। आपको एक बाबा की याद से विकर्माजीत बनना है, याद का बल अपने में जमा करना है। आज साकार और अव्यक्त दोनों मुरली में बाबा ने विशेष रूप से जो मीठी शिक्षाएं दी, अच्छी तरह से उनको हम नोट करेंगे, डीपली रियलाइज करेंगे और अपने में लाने का दृढ़ संकल्प करेंगे। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल।
पिताश्री जी के पुण्य स्मृति दिवस पर बाप दादा के मधुर वाक्य।
बाबा कहते, मीठे बच्चे, बाप की दिल अंदर बच्चों को सदा सुखी बनाने की आश रहती है। बाप यही चाहते हैं कि मेरे बच्चे लायक बन, सड़क के मालिक बने। ओम शांति। बच्चे जानते हैं, अभी भगवानुवाच सन्मुख बैठकर हमको ज्ञान के गीत सुनाते हैं, वह ज्ञान की डांस कराते हैं। इस ज्ञान डांस में तुम देवताओं माफिक सदा सुखी और हर्षित रहेंगे। इस ज्ञान डांस में तुम देवताओं माफिक सदा सुखी और हर्षित रहेंगे। भगवान को ही बेहद का बाप व विश्व का रचयिता कहा जाता है। आत्मा समझती है, बाबा हमारे लिए सड़क की सौगात लाए हैं। सड़क का मालिक बनाने के लिए राजयोग सिखाते हैं। कहते हैं, बाप को और विश्व के मालिक पने को याद करो। बाप बेहद का मालिक है तो ज़रूर बेहद की बड़ी दुनिया स्वर्ग ही रचेंगे। तुम बच्चों के लिए सारा विश्व ही घर है, अर्थात स्वर्ग है। ये पाठ बजाने का स्थान है। बेहद का बाप आकर के बेहद का विश्व अथवा घर बनाते हैं, वो है स्वर्ग। तो ऐसे बाप का बच्चों को कितना शुक्रिया करना चाहिए। विश्व का रचयिता बाप डायरेक्ट आकर समझा रहे हैं कि हम तुमको विश्व का मालिक बनाने आया हूँ। तो तुम्हारा स्वभाव बहुत मीठा, फर्स्ट क्लास रॉयल होना चाहिए। तुम्हारी चलन ऐसी होनी चाहिए जो सब कहें, ये तो जैसे देवता हैं। देवताएँ नामी ग्रामी हैं। कहते हैं, इनका स्वभाव एकदम देवता ही है। ये बिल्कुल मीठे, शांत स्वभाव वाले हैं। तो ऐसे बच्चों को बाप भी देखकर खुश होते हैं। जब स्वर्ग का मालिक बनाने आए हैं तो तुम्हें कितना मददगार बनना चाहिए। बाप हमें स्वर्ग का मालिक बनाने आए हैं तो तुम्हें कितना मददगार बनना चाहिए। सर्विस में आप ही लग जाना चाहिए। समय पर सब काम करने पर ही कल्याण है। जग सर्विस का इजाफा इनाम शिव बाबा देते हैं। बाबा बच्चों की दैवी चलन देखते हैं तो कुर्बान चले हो जाते हैं।
तुम बच्चे इस पढ़ाई से कितनी ऊँची कमाई करते हो। तुम पदम पदम पति बनते हो। बाबा तुम्हें कितना धनवान बनाते हैं। बाबा तुमको अखुट खजाने में ऐसा वज़न करते हैं जो एक ही जन्म साथ रहेंगे। वहाँ दुख का नाम निशान नहीं, कभी अकाले मृत्यु नहीं होगा। जहाँ तो देखो, मौत से कितना डरते हैं, रोते हैं। तुमको तो खुशी है कि हम पुराना शरीर छोड़ जाए, नई दुनिया में प्रिंस बनेंगे। तुम इस पुरानी दुनिया से ममत्व मिटाते जाओ, इस देह को भी भूलते जाओ। बस एक बाप के सिवाय और किसी की याद न आए। एकांत में बैठ के अभ्यास करो कि बाबा बस हम अभी आपकी गोद में आए के आए। एक ही याद में शरीर का अंत हो, इसको कहा जाता है एकांत। बाबा कहते मीठे बच्चे, तुम जानते हो ऐसी ऊँची पढ़ाई पढ़ाने वाला कौन है? इस चेतन डिब्बी में चेतन हीरा बैठा है, अर्थात ब्रह्मा तन में शिव बाबा। चेतन डिब्बी में चेतन हीरा बैठा है, वही सत्य चित आनंद स्वरूप है। सत्य बाप तुम्हें सच्ची सच्ची श्रीमत देते हैं। बाप के बने तो कदम कदम श्रीमत पर चलना है, चुप रहना है और पढ़ना है। एक बाप को सदा याद करना है। घड़ी घड़ी इस बैज को देखते रहो तो बाप और वर्षे की याद आएगी। बैज में लक्ष्मी नारायण का चित्र है तो बाप और वर्षे की याद आएगी। याद से ही तुम जैसे सारे विश्व को शांति का दान देते हो। हर एक बच्चे को अपनी प्रजा भी बनानी है, वारिस भी बनाने हैं। मुरली कभी मिस नहीं करनी चाहिए। बाबा बहुत प्यार से समझाते हैं, मीठे बच्चे अपने पर रहम करो, कोई अवज्ञा नहीं करो। जो खुशबूदार फूल हैं वह खींचते हैं, जो जैसा है ऐसी सर्च लाइट देने की कोशिश करते हैं। खुशबूदार गुणवान बच्चों को देख प्यार से खुशी में नैन भी बाबा के गीले हो जाते हैं। कुछ तकलीफ होती है तो बाबा सर्च लाइट देते हैं। बाबा समझाते, मीठे बच्चे, तुम्हें इस पुरानी दुनिया में कोई भी आश नहीं रखनी है। अब तो एक ही श्रेष्ठ आश रखनी है कि हम तो चलें सुख धाम। कहाँ भी ठहरना नहीं है, न देखना है, सदा आगे बढ़ते जाना है। एक तरफ ही देखते रहो, तभी तुम्हारी स्थिति अचल अडोल रह सकती है। अब ये दुनिया खत्म हो जानी है। इस समय सबसे अधिक गुस्सा प्रकृति को आया है, इसलिए सब खलास कर देगी। तुम जानते हो ये प्रकृति अपना गुस्सा ऐसे जोर से दिखाएगी जो सारी दुनिया को उड़ा देगी, डुबो देगी। अर्थक्वेक में मकान आदि सब गिर जाएंगे, अनेक प्रकार से मौत होंगे। ये सब ड्रामा के प्लान बने हुए हैं, इसमें किसी का दोष नहीं। विनाश तो होना है, इसलिए तुम्हें सबसे बुद्धि योग हटा देना है। तुमने तो अपना सब कुछ इंश्योर कर दिया, बाप के हवाले कर दिया, इसलिए तुम्हें किसी भी प्रकार की चिंता नहीं। तुम्हारा तो सब कुछ सेवा में सफल हो रहा है। अब तुम कहेंगे वाह सतगुरु वाह, जिसने हमको ये रास्ता बताया, वाह तकदीर वाह, वाह ड्रामा वाह। तुम्हारे दिल से निकलता है शुक्रिया बाबा आपका, जो हमारे दो मुट्ठी चावल लेकर हमें सेफ्टी से भविष्य में सौ गुना रिटर्न देते हैं। परंतु इसमें भी बच्चों की बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। बच्चों को अथाह ज्ञान धन का खजाना मिलता रहता है, तो पार खुशी होनी चाहिए ना। जितना हृदय शुद्ध होगा उतना औरों का भी शुद्ध बना सकेंगे। स्थिति से ही हृदय शुद्ध बनता है। तुम बच्चों को योगी बनने बनाने का शौक होना चाहिए। देही अभिमानी बच्चे ही सच्चा डायमंड बनते हैं। इसलिए जितना हो सके देही अभिमानी बनने का अभ्यास करना है। एक बाप को याद करना है। बाबा अक्षर सबसे मीठा है। बाप बड़े प्यार से बच्चों को पलकों पर बिठाकर साथ ले जाएंगे। बाबा बड़े प्यार से बच्चों को पलकों पर बिठाकर साथ ले जाएंगे। ऐसे बाप की याद के नशे में चकनाचूर होना चाहिए।
बाप को याद करते करते खुशी में ठंडे ठार हो जाना चाहिए। जैसे बाप अपकारियों पर भी उपकार करते हैं, तुम भी फॉलो फादर करो, सुखदाई बनो। बाप की दिल अंदर बच्चों की सदा सुखी बनाने की कितनी फर्स्ट क्लास आश रहती है कि बच्चे लायक बन, स्वर्ग के मालिक बने। तुम बच्चे अभी ड्रामा के राज को जानते हो। बाप तुम्हें निराकारी, अकारी और सकारी दुनिया का सब समाचार सुनाते हैं। आत्मा कहती है, अभी हम पुरुषार्थ कर रहे हैं नई दुनिया में जाने के लिए। हम स्वर्ग में चलने लायक जरूर बनेंगे, अपना और दूसरों का कल्याण करेंगे। बाबा कहते अच्छा बाप मीठे बच्चों को समझाते हैं। बाप है दुख हरता सुखदाता, तो बच्चों को भी सबको सुख देना है। बाप का राइट हैंड मददगार बनना है। ऐसे बच्चे ही बाप को प्रिय लगते हैं। शुभ कार्य में राइट हाथ को ही ले जाते, लगाते हैं। तो बाप कहते हर बात में राइटियस बनो, सत्य बनो। एक बाप को याद करो, फिर याद करते करते अंत मते सो गते हो जाएगी। इस पुरानी दुनिया से ममत्व मिटा दो। धंधा धोरी बच्चों आदि के चिंतन में मरे तो मुफ्त अपनी बर्बादी कर देंगे। शिव बाबा को याद करने से बहुत आबाद रहेंगे। देह अभिमान में आने से बर्बादी हो जाती है। देही अभिमानी बनने से आबादी होती है। धन की भी बहुत लालच नहीं रखनी। उसी फिक्रात में शिव बाबा को भूल जाते हैं। धन कमाने में लगते हैं तो उस फिक्र में शिव बाबा को भूल जाते हैं। बाबा देखते हैं सब कुछ बाप को अर्पण कर फिर हमारी श्रीमत पर कहाँ तक चलते हैं। शुरू शुरू में बाप भी ट्रस्टी बनकर दिखाया, अपना सब कुछ कमेटी बनाकर उनको समर्पण किया और अपने आप को ट्रस्टी बनाया। सब कुछ ईश्वर अर्पण कर खुद ट्रस्टी बन गया। ब्रह्मा बाप ईश्वर, सब कुछ ईश्वर अर्पण कर खुद ट्रस्टी बन गया। बस ईश्वर के काम में लगाया। विघ्नों से कभी डरना नहीं चाहिए। जहाँ तक हो सके सर्विस में अपना सब कुछ न्यौछावर कर देना चाहिए। ईश्वर अर्पण का ट्रस्टी बनकर रहना है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रीत मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
अब अव्यक्त महावाक्य रिवाइज पंद्रह चार चौहत्तर सेवेंटी फोर। बाबा पूछते हैं, क्या सभी उन्नति की ओर बढ़ते जा रहे हो? सदा लगन में मगन, विघ्न विनाशक, ये दोनों निशानियाँ क्या अनुभव में आ रही हैं? विघ्न विनाशक बनने की बजाय विघ्नों को देख अपनी स्टेज से नीचे तो नहीं आ जाते हो? क्या अनेक प्रकार के आगे तूफान आपकी बुद्धि को तो, बुद्धि में तूफान पैदा तो नहीं करते? जैसे कोई के द्वारा तोहफा मिलता है तो बुद्धि में हलचल होती है ना, हलचल होती या उल्लास होता। इसी प्रकार आए हुए तूफान उल्लास बढ़ाते हैं, हलचल बढ़ाते हैं। आप तूफान को तोहफा समझ तो हलचल होगी, तोहफा समझ अनुभव किया तो उससे उल्लास और हिम्मत अधिक बढ़ेगी। ये है चढ़ती कला की निशानी। घबराने की बजाय अनुभव के नए नए रतन इस परीक्षाओं के सागर से प्राप्त करो, क्योंकि हलचल के अंदर रतन समाये हुए हैं। ऊपर ऊपर से अर्थात बारमुक्ता की दृष्टि और बुद्धि द्वारा देखने से हलचल दिखाई देती अथवा अनुभव होगी, लेकिन उसी आई हुई बातों को अंतर्मुखी दृष्टि व बुद्धि से देखने से अनेक प्रकार के ज्ञान रतन अर्थात पॉइंट्स प्राप्त होगी। गहराई में जाएंगे तो अनेक प्रकार के रतन और पॉइंट्स प्राप्त होंगे। अगर कोई भी बात देखने व सुनते हुए आश्चर्य अनुभव होता है तो वो भी फाइनल स्टेज नहीं है। ऐसा तो होता नहीं चाहिए, होना नहीं चाहिए। ड्रामा के होने पर अगर ऐसा संकल्प उत्पन्न किया तो इसको भी अंश मात्र की हलचल का रूप कहेंगे। जितना विघ्न आना आवश्यक है उतना विघ्न विनाशक स्थिति में रहना यही हर्षित मुख रहने की स्थापना है। नथिंग न्यू, ये है फाइनल स्टेज। यदि कोई भी हलचल का कर्तव्य करते हो व पाठ बजाते हो तो सागर समान ऊपर से हलचल भले ही दिखाई दे, अर्थात चाहे कर्म इंद्रियों की हलचल से आ रहे, लेकिन स्थिति नथिंग न्यू की हो। ऊपर से चाहे हलचल दिखाई दे लेकिन अंदर स्थिति नथिंग न्यू की। एकाग्र एक रस एकांत, एकाग्र, एक रस और एकांत, अर्थात एक रचयिता और रचना के अंत को जानने वाले त्रिकालदर्शी की स्टेज पर आराम से शांति की स्टेज पर स्थित हैं। या कर्म इंद्रियों की हलचल आंतरिक स्टेज को भी हिला देती है। जब स्थूल सागर दोनों रूप दिखाता है तो क्या मास्टर ज्ञान सागर ऐसा रूप नहीं दिखा सकते? अभी समय अति की तरफ़ बढ़ रहा है, सभी तरफ़ अति दिखाई दे रही है, अंत की निशानी अति है। तो जैसे प्रकृति समाप्ति की तरफ़ अति में जा रही है, वैसे संपन्न बनने वाली आत्माओं के सामने परीक्षाएँ व विघ्न भी अति के रूप में आएँगे। इसलिए आश्चर्य नहीं खाना है, पहले ये नहीं था, अब क्यों है, ये आश्चर्य नहीं। फाइनल पेपर में आश्चर्यजनक बातें क्वेश्चन के रूप में आएँगी, तब तो पास और फेल हो सकेंगे। ऐसी ऐसी बातें आएँगी नो जो ना चाहते हुए भी बुद्धि में क्वेश्चन उत्पन्न हो जाए। यही तो पेपर है, और है भी एक सेकंड का पेपर। आत्मा शरीर को छोड़ने में सेकंड लगाती है। क्यों का क्यों का संकल्प चंद्रवंशी की क्यों में लगा देगा। इसलिए एक स्थिति में स्थित होने का अभ्यास निरंतर हो। समस्या की सीट को संभालने नहीं लग जाओ, लेकिन सीट पर बैठ समस्या का समाधान करना है। अभी तक समस्या सीट की याद दिलाती है। विघ्न आता है तो विशेष योग लगाते हो, भट्टी रखते हो, इसे सिद्ध होता है। दुश्मन को शास्त्र की स्मृति दिलाते हो, लेकिन स्वतः और सदा स्मृति यही रहती नहीं रहती। निरंतर योगी हो या अंतर वाले योगी हो, टाइटल तो निरंतर योगी का है ना। या ये तो नहीं कि दुश्मन आवे नहीं, समस्या सामना ना कर सके। सूली से कांटा बनना है, सूली से कांटा बने उसकी बजाय कांटे को योग अग्नि से दूर से भगा दो। कांटा लगे फिर निकालो, ये फाइनल स्टेज नहीं है। कांटे को अपनी संपूर्ण स्टेज से समाप्त कर देना, ये है फाइनल स्टेज। ऐसा लक्ष्य रखते हुए अपनी स्टेज को आगे चढ़ती कला की तरफ़ बढ़ाते चलो। बड़ी बात को छोटा अनुभव करना, इस स्टेज तक नंबरवार यथाशक्ति पहुँचे हैं।
अब पहुँचना जहाँ तक है, जो कि अंश और वंश भी समाप्त हो जाए। आप सभी हिम्मत उल्लास सर्व के सहयोगी सदा रहते हुए चल रहे हो ना। कलयुगी दुनिया को समाप्त करने के लिए या परिवर्तन करने के लिए, विदाई देने के लिए संगठन अर्थात घेराव डाला हुआ है ना, मजबूत घेराव डाला हुआ है, या बीच बीच में कोई ढीले हो जाते हैं या थक जाते हैं, चलते चलते कहीं रुक जाते हैं। बाबा कहते हैं ना आगे बढ़ना है ना पीछे हटना है, जैसे कि वैसे रहना। ये पाठ तो पक्का नहीं करते हो ना। समय धक्का लगाएगा तो चल पड़ेंगे, ऐसा सोचकर जहाँ के वहाँ रुके हुए तो नहीं हो। किसी भी प्रकार के सहारे का इंतजार करते हुए खड़े नहीं हो जाओ। ऐसी स्टेज वालों को क्या कहेंगे? क्या इसकी अंगद की स्टेज समझते हो जो रुक जाते हो? अगर ऐसे रुक गए फिर लास्ट पेपर वाले फास्ट चले जाएँगे। जब भी पहाड़ों पर बर्फ गिरती है तो जम जाती है, रास्ते रुक जाते हैं, उसे हटाने के लिए पुरुषार्थ करते हैं। जहाँ भी अगर बर्फ के माफिक जम जाते हो, इसे सिद्ध होता है कि योग अग्नि की कमी है। योग अग्नि को तेज करो, रास्ता क्लियर हो जाएगा। मिली हिम्मत और उल्लास के पॉइंट्स बुद्धि में दोहराओ तो रास्ता क्लियर हो जाएगा। पुरुषार्थ की गति में अंगद समान बनो। माया से हार खाने से अंगद नहीं बने, बल्कि विजयी बनने के लिए अंगद बनो। अच्छा, ऊँचे तो ऊँचे बाप द्वारा पालना लेने वाले, विश्व की पालना करने वाले, विष्णुकुल की श्रेष्ठ आत्माएँ, प्रकृति को परिवर्तन करने वाली पुरुषोत्तम आत्माएँ, विश्व के आगे साक्षात्कार मूर्त प्रसिद्ध होने वाली आत्माएँ, योगी तो आत्माओं के प्रति बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते बाबा, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। कितना हमें निडर अंगद के समान एक स्थिति वाला बनाते हैं। अब आज का वरदान, वरदानी दिवस पर बाप दादा का हाथ अपने सिर पर अनुभव करते हुए इसको महसूस करेंगे। सेवा में रहते संपूर्णता के समीपता ही अनुभूति करने वाले ब्रह्मा बाप समान एग्जाम्पल भव। जैसे ब्रह्मा बाप सेवा में रहते, समाचार सुनते, एकांतवासी बन जाते थे। एक घंटे के समाचार को पाँच मिनट में सार समझ बच्चों को खुश करके अपनी अंतर्मुखी एकांतवासी स्थिति का अनुभव करा देते थे। ऐसे फॉलो फादर करो। ब्रह्मा बाप ने कभी ये नहीं कहा कि मैं बहुत बिजी हूँ, लेकिन बच्चों के आगे एग्जाम्पल बने। ऐसे समय परमान अभी इस अभ्यास की आवश्यकता है। दिल की लगन हो तो समय स्वतः निकल आएगा और अनेकों के लिए एग्जाम्पल बन जाएंगे। स्लोगन है, हर कर्म में कर्म और योग का अनुभव होना ही कर्म योग है। हर कर्म में कर्म और योग का अनुभव होना ही कर्म योग है।
ओम शांति। आज वीडियो में हम सुनेंगे कैसे थे हमारे मीठे प्यारे ब्रह्मा बाबा। यह बहुत प्रेरणादायक अनुभव सुनने के लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।